हेलो दोस्तों, एक और नए वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं ApkaYar रजनीश और मैं आज आपके लिए एक बेहतरीन वीडियो लेकर आया हूं, जिसमें कि मैं बताऊंगा कि आप कैसे InShot app की मदद से movie explanation video को एडिट करेंगे। जी हाँ, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए डिमांडिंग वीडियो है, दो तीन व्यूअर्स के कमेंट आ रहे थे कि InShot के ऊपर भी आप एडिटिंग वीडियो बनाए थोड़ी movie explanation की। देखिए इसके ऊपर ऑलरेडी मेरे चैनल के ऊपर एक वीडियो पहले से अवेलेबल है, लेकिन उससे मैं संतुष्ट नहीं हूँ तो मैं फिर से बना कर ला रहा हूँ। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। सबसे पहले आपको InShot डाउनलोड कर लेना है। InShot डाउनलोड करने के बाद आपको वीडियो वाला कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने मिलता है। हो सकता है थोड़ा बैकग्राउंड नॉइस आ रहा हो आपको, तो इसको थोड़ा सहन कर लीजिए आप गाड़ी वगैरह का। वीडियो के ऑप्शन पे क्लिक करना है, then new के ऊपर आपको क्लिक करना है। ओके, यहाँ से मूवी जो सेलेक्ट कर लेनी है आपको, मैं मूवी सेलेक्ट कर देता हूँ। सांची मूवी को एडिट करके दिखाऊंगा मैं ऐसा। अब यहाँ पर कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने आता है। तो सबसे पहले आपको रेशियो सेलेक्ट करना होता है, सोलह अनुपात नौ, मतलब सिक्सटीन इस टू नाइन का रेशियो जो है, ठीक है। क्लिक करना है कैनवास के ऊपर, जो सबसे पहले आपको ऑप्शन दिखेगा InShot में। बाकी ऐप के अंदर आपको बैकग्राउंड का ऑप्शन मिल जाता है, जैसे you cut के अंदर आपको बैकग्राउंड वाला ऑप्शन आता है, इसमें कैनवास वाला ऑप्शन है। कैनवास के ऊपर क्लिक करके सिक्सटीन इस टू नाइन के रेशियो पे आ जाना है, सोलह अनुपात नौ पे क्लिक कर देना है। अब इसको देखिए कुछ ऐसा दिख रहा है, तो ये फुल नहीं है, इसमें एक बेजल आ रहा है, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा देखिए फिर से कैनवास पे जाना है, थोड़ा सा इसको ऐसा बढ़ा देना है, तो ये फुल हो जाएगा। देखिए देख सकते हैं थोड़ा फुल हो गया है। अब मैं सबसे पहले इसका इंट्रो डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। तो ये इतना इंट्रो हटा देता हूँ मैं यहाँ तक। यहाँ से अब हटाने के लिए क्या करना होगा, इसके लिए आपको स्प्लिट का ऑप्शन मिलता है। ट्रिम और स्प्लिट दो ऑप्शन होते हैं, तो स्प्लिट अच्छा रहता है। सिंपल था स्प्लिट करना है, जहाँ से हटाना है आपको क्लिप, और बाकी को जो हिस्सा डिलीट करना है उसको सेलेक्ट करके यहाँ से डिलीट कर देना है। इतना डिलीट हो गया है, ओके। अब यहाँ पर एक पहला काम आपको करना है, इसकी वॉल्यूम को कम या ख़त्म कर देना है। तो वॉल्यूम कम करने के लिए आपको सिंपल सा वॉल्यूम के ऊपर जाना पड़ता है, और दूसरा ऑप्शन होता है एक्सट्रैक्ट ऑडियो, दो ऑप्शन होते हैं। तो सबसे पहले वॉल्यूम के ऊपर जाऊँगा, वॉल्यूम के ऊपर आ जाना है। इसको आप जीरो करेंगे तो भी आवाज़ कम हो जाएगी। और दूसरा ऑप्शन है एक्सट्रैक्ट ऑडियो का, ठीक है। काइनमास्टर के अंदर आपको ऑप्शन देखने मिलेगा एक्सट्रैक्ट ऑडियो वाला, बाकी के अंदर आपको वॉल्यूम वगैरह ऑप्शन मिलता है, तो एक्सट्रैक्ट ऑडियो आपको कर देना है। करने के बाद ये ऑडियो इसका अलग हो जाएगा, सेलेक्ट करना है उस ऑडियो को, डिलीट कर देना है। तो ये वीडियो आपका पूरा। इसके बाद हमको दूसरा काम क्या करना है, इसके बाद हमको करना है इसका फिल्टर चेंज, ठीक है। तो देखिए बहुत से ऐप के अंदर आपको फिल्टर वाला ऑप्शन देखने मिलता है, एक बहुत से ऐप के अंदर आपको इफेक्ट वाला ऑप्शन देखने मिलता है, ठीक है। तो या तो वीडियो को एडजस्ट कर सकते हैं ब्राइटनेस वगैरह इधर उधर करके, ठीक है। तो यहाँ पर फिल्टर के ऊपर जाना है, फिल्टर पे ऐसा आएंगे और इसका जो ओरिजिनल कलर वो चेंज हो जाएगा। मैंने अपने बार बार वीडियो में, पुराने वीडियोस में भी बताया कि ऐसा करना होता है। एडजस्ट में जाके ब्राइटनेस वगैरह कम ज़्यादा करके आप ऐसा मैनेज कर सकते हैं, करना चाहे तो कंट्रास्ट वगैरह कम ज़्यादा। ये क्या है, copyright वगैरह से बचाने में आपको मदद करता है, तो इसका विशेष आप याद या ख्याल करें, ठीक है।
अब ये हो गया। इसके बाद हमको क्या करना है, वीडियो को स्लो कर लेना है। स्लो कर सकते हैं पहले या बाद में। अब हमको चाहिए ऑडियो क्लिप, ठीक है। इंट्रो डिलीट कर दिया है, तब जो प्री रिकॉर्डेड आपके पास ऑडियो का क्लिप पड़ा होगा, जो आपने movie explanation के लिए रिकॉर्ड करके रखा होगा पहले से, तो उसको ऐड करना होता है सिंपल सा। इसके बाद मैं जो इंट्रो कैसे बनाते movie explanation के लिए, तो वो वीडियो लेकर आऊँगा मैं। तो अभी ये एडिटिंग खाली बता रहा हूँ आपको कैसे आप करेंगे, ठीक है। आप बिना इंट्रो के भी शुरू कर सकते हैं वीडियोज़ को, या इंट्रो के साथ भी शुरू कर सकते हैं। तो मैं पहले वो जो ऑडियो क्लिप है प्री रिकॉर्डेड, तो उसको मैं ला लेता हूँ। म्यूज़िक के ऊपर क्लिक करना होता है, म्यूज़िक पे जाएंगे, then यहाँ पर my music में बीच में जो ऑप्शन दे रहा है माई my music का, यहाँ पर आ जाना है। My music पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ सिंपल सा सर्च कर सकते हैं, जो नाम होगा परफेक्टली आपको सही से स्पेलिंग डालनी होती है तो आ जाता है। ये पहला ऑडियो दिख रहा है, इसको मैं यूज़ कर देता हूँ, ओके। हेलो, यहाँ पर अब ये ऑडियो भी आपका जो वॉइस और किया हुआ ऑडियो वो आ चुका है। देखिए इसको कैसे एडिट करना है उसकी लिंक इसके डिस्क्रिप्शन में दूंगा। जो ऑडियो कैसे एडिट करेंगे लेक्सिस ऑडियो एडिटर के थ्रू, तो उसका वीडियो ऑलरेडी बना हुआ है, उसको जाके देख सकते हैं, या डिस्क्रिप्शन में लिंक उसके मिल जाएगी, ठीक है। तो उसको जाके ज़रूर देखें। तो उससे ऑडियो को कैसे एडिट करेंगे, साथ में बैकग्राउंड का मिक्सअप कैसे करेंगे, बैकग्राउंड म्यूजिक का, वो भी बताया उसमें मैंने, ओके। ये होने के बाद यहाँ पर सबसे पहले ऑडियो का इंट्रो डिलीट करना है। तो ऑडियो का इंट्रो मैं डिलीट करूँगा, उससे पहले मैं इसको जो है मुझे जितना क्लिप चाहिए, सपोज़ मुझे इतना क्लिप अभी चाहिए, ठीक है, थोड़ा सा एडिटिंग के लिए, तो मैं इतने वीडियो को थोड़ा सा स्लो कर देता हूँ। ये सिंपल स्लो करने के लिए क्या करना है, थोड़ा सा एक क्लिप में बांट लेंगे उसको स्प्लिट करके। ये क्लिप आपका एक रेडी हो चुका है, इतना सेलेक्ट करना है। Then उसके बाद में इसकी स्पीड को चेंज कर देना है आपको, ठीक है। स्पीड चेंज करने के लिए मतलब थोड़ा स्लो मोशन में कर देना है। ऑप्शन इसमें होता है स्पीड वाला, हर एप्लीकेशन के अंदर आपको मिलता है। जो एडिटर होते हैं आपको वीडियो एडिटर, स्पीड के ऊपर आना है यहाँ पर, और इसकी जो आपको जो एप्लीकेशन होंगे आपके पास उसमें one X, two X, three X, four X ऐसी स्पीड आपको देखने मिलती है। बढ़ाते जाएंगे तो स्पीड क्या है उसकी थोड़ी सी बढ़ती जाएगी, मतलब फास्ट होते जाएगा वीडियो। कम करेंगे तो स्लो हो जाएगा। देखिए तो मैं ये थोड़ी कम कर देता हूँ, पॉइंट फोर तक कर देता हूँ, ओके। अब ये वीडियो क्या है जो मेरा स्लो हो चुका है, थोड़ा टाइम ले लेता है अगर किसी का फ़ोन रैम वगैरह कम नहीं तो उसमें टाइम लगता है, इसमें क्विक हो गया है थोड़ा सा। अब मैं पहले प्ले करता हूँ, ठीक है, और वो इंट्रो को डिलीट करना है ऑडियो का। मैंने जो वीडियो उसमें ऑलरेडी इंट्रो मैंने बनाया तो वो इंट्रो की एडिटिंग मैं आपको बताऊंगा बाद में कैसे उस इंट्रो को आपको डालना है, ठीक है, कैसे बनाना है, तो उस तरह का वीडियो भी लाने वाला हूँ मैं। मैं प्ले करके दिखाता हूँ।
हेलो एवरीवन, मेरा नाम है रजनीश और मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ एक नई कहानी जिसका नाम है Shang-Chi and the legend of the Ten Rings.
ये इंट्रो है तो इस इंट्रो को पहले डिलीट कर देता हूँ मैं, ठीक है। यहाँ पर अब डिलीट करने के लिए हमको ऑडियो का इंट्रो डिलीट करना है, तो म्यूज़िक पे जाना पड़ता है। म्यूज़िक पे जाने के बाद क्लिक करना है म्यूज़िक पे, स्प्लिट करना है ऐसे सिंपल सा, यहाँ पर क्लिक करके, और जाओ जो हिस्सा डिलीट करना है सेम वीडियो के जैसे, तो वहाँ पर डिलीट का ऑप्शन आता है, डिलीट कर देना है, डिलीट हो जाएगा। अब उसके बाद ये ऑडियो आपका पीछे आ रहा है तो इसको सिंपल सा क्लिक करना है, then push करके रखना है थोड़ा सा, या प्रेस करके रखना है बोल सकते हो, और सामने पुल कर देना है, खींचेंगे तो ये बराबर से ऐसे आ जाएगा। अब देखिए स्क्रिप्ट क्या है, मेरे जो वॉइस है, वॉइस और जो वो क्या बोलता है उसके थ्रू हम एडिटिंग वैसे एडिटिंग करेंगे, ठीक है।
तो मूवी की शुरुआत में हम देखते एक जाबाज योद्धा को जिसका नाम होता है वेनवू।
मूवी की शुरुआत में हम देखते हैं एक जाबाज योद्धा को जिसका नाम होता है वेनवू। तो ये जाबाज योद्धा जिसका नाम वेनवू है, तो इसको थोड़ा सा दिखा देता हूँ।
तो मूवी की शुरुआत में हम देखते एक जाबाज योद्धा को जिसका नाम होता है वो।
मूवी की शुरुआत में हम देखते हैं एक जाबाज योद्धा को जिसका नाम होता है वेनवू, ठीक है। तो ये इतना कर दिया मैंने। अब इतना एक छोटा सा मैं क्लिप बना लेता हूँ, सपोज दो सेक-, दो सेकेंड का वीडियो है, ठीक है। अब इसी वीडियो को जो सामने वाला क्लिप है, देखिए थोड़ा सा लंबा हो रहा है, चार सेकंड तक का जा रहा है। विशेष आपको ख्याल रखना है इसमें कि आप तीन सेकंड तक का क्लिप रखें अपने वीडियो में, ठीक है। जो आप मूवी को एक्सप्लेन करेंगे, जो एडिटिंग करेंगे, उसमें तीन सेकंड तक का वीडियो रखें। तो वो रखने के बाद ऐसे क्लिप मैंने ऑलरेडी बनाया, तो अब इसको थोड़ा लंबा लग रहा है क्लिप, तो मुझको क्या करूँगा मैं, सामने जाना है एक ऑप्शन के ऊपर, डुप्लीकेट इसका जनरेट कर देना है। ये दो डुप्लीकेट जनरेट हो गए। अब इसमें जो अपना सेकंड नंबर का डुप्लीकेट है तो उसको आपको रिवर्स कर देना है। ये सेकंड नंबर वाला देखिए, ये ये पहले प्ले करता हूँ,
तो मूवी की शुरुआत में हम देखते एक जाबाज योद्धा को जिसका नाम होता है वेनवू।
ठीक है। तो मूवी की शुरुआत में हम देखते हैं कि जाबाज योद्धा को जिसका नाम होता है वेनू, तो जो दूसरा वाला है इसको सिंपल से आपको रिवर्स कर देना है, ठीक है। ये हंड्रेड तक हो जाएगा अभी ये। तो अब देखिए
तो मूवी की शुरुआत में हम देखते एक जाबाज योद्धा को जिसका नाम होता है वेनवू।
कुछ इस टाइप से, मतलब एक ही क्लिप के अंदर हमारा काम हो गया, हमने उस क्लिप को लंबा भी कर दिया, कम सेकंड का भी कर दिया, और इससे क्या है copyright वगैरह से आप बच भी जाएंगे। तो ये आपको करना होता है। Bollywood silver screen के वीडियोस देखते हैं तो कहीं कहीं आपको ये देखने मिलता है, जब उनको लंबे क्लिप चाहिए होते हैं तो वो यही तरीका अपनाते हैं अपने वीडियो के अंदर, ठीक है। ये क्लिप रेडी हो गया हमारा, देखिए।
तो मूवी की शुरुआत में हम देखते एक जाबाज योद्धा को जिसका नाम होता है वेनवू। वेनवू के पास होते हैं हजारों साल पुराने करामाती टेन रिंग्स। इन टेन रिंग्स की ये खासियत
अब यहाँ पर बोला कि वेनू के पास होते हैं हजारों साल पुराने करामाती टेन रिंग्स। तो यहाँ पर हमको देखना है कि वेनू के पास हजारों साल पुराने करामाती टेन रिंग्स हमको कहाँ दिख रहे हैं। तो इस वीडियो में हमको सामने देखना है। देखिए ये टेन रिंग्स यहाँ पर दिख रहे हैं हमको, ठीक है। तो ये हिस्सा हमको ले लेना है, थोड़ा सा यहाँ पर एक कट लगा देना है हमको, मतलब स्प्लिट कर देना है। सिंपल सा स्प्लिट वाला ऑप्शन से स्प्लिट कर दिया है मैंने। अब एक दूसरा क्लिप मुझको यहाँ तक का ले लेना है ये, और एक ये कट लगा देना है स्प्लिट। अब ये हिस्सा मेरे पास रेडी हो गया, ये क्लिप, ओके। तो इस क्लिप को मुझे क्या करना है, पहले एक थोड़ा सा मैं कॉपी करके रख देता हूँ यहाँ पर, या डुप्लीकेट बना के उसका, ताकि बाद में मुझको काम आ सके। और ये हिस्सा, वही हिस्सा जो हमने डुप्लीकेट किया, तो उसको सामने स्क्रॉल करते हुए हम जहाँ हमको ज़रूरत थी उसकी, तो उसके हिसाब से हम उसको लाएंगे यहाँ पर। तो क्या करना है, ये जो हिस्सा क्लिप है इसको थोड़ा प्रेस करके रखना होता है और यहाँ से ऐसा ला देंगे तो ये सेट हो जाएगा, ठीक है। अब मैं प्ले करता हूँ।
तो मूवी की शुरुआत में हम देखते हैं एक जाबाज योद्धा को जिसका नाम होता है वेनवू। वेनवू के पास होते हैं हजारों साल
अब देखिए वेनू के पास होते हैं हजारों साल पुराने करामाती टेन रिंग्स। ये टेन रिंग्स वाला जो हिस्सा है तो इसको भी आपको स्लो करना होता है, ठीक है। तो स्लो कर दूंगा मैं, यहाँ पर स्पीड में जाना है आपको, फिर से स्पीड में जाके ऐसा स्लो आपको कर देना है। ओके, ये अब देखते हैं प्ले करके क्या बोलता है यहाँ से,
वेनवू। वेनवू के पास होते हैं हजारों साल पुराने करामाती टेन रिंग्स।
ठीक है। तो वेनू के पास होते हैं हजारों साल पुराने करामाती टेन रिंग्स। ओके, ये क्लिप हो गया हमारा, स्प्लिट कर देना है, ठीक है। तो अब क्या बोलता है आगे की स्क्रिप्ट, ये थोड़ा सा हिस्सा डिलीट कर देता हूँ यहाँ से। अब क्या बोलता है देखिए,
करामाती टेन रिंग्स। इन टेन रिंग्स की ये खासियत होती है कि जिस किसी के पास भी ये टेन रिंग्स होंगे वो बहुत ज़्यादा पावरफुल और अमर हो जाएगा।
इन टेन रिंग्स की ये खासियत होती है कि जिस किसी के पास भी टेन रिंग्स होंगे वो बहुत ज़्यादा अमर और पावरफुल हो जाएगा। तो टेन रिंग्स ये, ठीक है, सेम वैसे ही कर सकते हैं अगर वही दिखाना है, मतलब सेम यहाँ पर भी वही कर सकते हैं।
हजारों साल पुराने
वो जैसे मैंने डुप्लीकेट बना के रिवर्स किया था तो वो सेम यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अगर वो नहीं करना है, अपने को नहीं चाहिए वैसा, तो ये टेन रिंग्स अपने को दिख रहे हैं। तो यहाँ सिंपल सा हमको एक पिक्चर जनरेट करनी है, ठीक है, एज अ क्लिप। तो क्या करना है, पिक्चर बनाने के लिए इस ऑप्शन पे जाना है, फ्रीज कर देना है। तो तीन सेकेंड का आपके पास एक पिक्चर यहाँ पर क्लिप के रूप में आ जाएगा। मतलब देखिए,
रिंग्स। इन टेन रिंग्स
ठीक है, ऐसा। तो अब इसको आप थोड़ा सा लंबा तीन चार सेकंड का कर सकते हैं ऐसा इस टाइप से। ओके, तो यहाँ पर ये होने के बाद अब इसमें थोड़ी मूवमेंट डालेंगे तो ये एज अ क्लिप आपके पास रेडी हो जाएगा। जाना है मूवमेंट डालने के लिए बहुत से एप्लीकेशन मिलेंगे, वहाँ पर आपको पेन एंड जूम वाला ऑप्शन आता है, कहीं में इफेक्ट वाला आता है। तो इसमें इफेक्ट वाला ऑप्शन आता है। इफेक्ट वाला ऑप्शन आपको इसमें फिल्टर में देखने मिलेगा। फिल्टर में जाना है, इफेक्ट में जाएंगे आप और यहाँ पर ये स्लो जूम वाला ऑप्शन देखने मिलता है, ठीक है। इसमें जाना है, इसको थोड़ा सा ऐसा कम कर देना है। अब देखेंगे, मैं इसको प्ले करके दिखाऊंगा आपको, ये, ठीक है।
इन टेन रिंग्स की ये खासियत
तो इसको ये जूम वाले हिस्से को आपको बराबर मैनेज कर लेना होता है। ओके, अब मैं यहाँ से प्ले करूँगा, कैसा लग रहा है।
करामाती टेन रिंग्स। इन टेन रिंग्स की ये खासियत होती है कि जिस किसी के पास भी ये टेन रिंग्स होंगे
तो वो बोला है कि इन टेन रिंग्स की ये खासियत होती है कि जिस किसी के पास भी टेन रिंग्स होंगे वो बहुत ज़्यादा पावरफुल और अमर हो जाएगा। तो जिस किसी के पास, मतलब पावरफुल,
कि जिस किसी के पास भी ये टेन रिंग्स होंगे
अब यहाँ पर भी एक छोटा सा आप क्लिप लगा सकते हैं या तो इसको थोड़ा सा लंबा आप खींच सकते हैं ऐसा, और यहाँ से
कि जिस किसी के पास भी ये टेन रिंग्स होंगे वो बहुत ज़्यादा पावरफुल और अमर हो जाएगा।
हो गया इतना, तीन या चार सेकंड के अंदर ही हो गया वो। और एक स्प्लिट लगा के इसको डिलीट कर देना है, ऐसा हो गया। देखिए, तो अब मैं प्ले करता हूँ।
तो मूवी की शुरुआत में हम देखते हैं एक जाबाज योद्धा को जिसका नाम होता है वेनवू। वेनवू के पास होते हैं हजारों साल पुराने करामाती टेन रिंग्स। इन टेन रिंग्स की ये खासियत होती है कि जिस किसी के पास भी ये टेन रिंग्स होंगे वो बहुत ज़्यादा पावरफुल और अमर हो जाएगा।
और इसके बाद की लाइन है कि लेकिन एक योग्य व्यक्ति ही उन रिंगों को धारण कर सकता था। देखिए,
लेकिन एक योग्य व्यक्ति उन रिंगों को धारण कर सकता था।
अब यहाँ पर बोला है कि लेकिन एक योग्य व्यक्ति उन रिंगों को धारण कर सकता था। एक योग्य व्यक्ति हमको दिखाना है तो ये एक इतना क्लिप लेना है हमको, स्पीड करना है। अब इसको थोड़ा सा लंबा खींच देना है, मतलब हमको उसकी स्पीड में थोड़ा सा बदलाव कर देना है, मतलब स्लो कर देना है। बोलने का मतलब ये है। तो स्पीड में जाऊंगा, ये ऑलरेडी स्लो है, तो ये देखिए
लेकिन एक योग्य व्यक्ति उन रिंगों को धारण कर सकता था। वेनवू ने उन टेन रिंग्स के
बोलता है कि वेनू ने उन टेन रिंग्स की बदौलत अपने दौर की सारी लड़ाई जीती। अब यहाँ पर हमको दिखाना है ये वेनू वाला हिस्सा, ताकि थोड़ा ये देखिए वेनू दिख रहा है हमको, यहाँ पर स्प्लिट करना है, बीच का अनवांटेड हिस्सा रह गया उसको कर देना डिलीट, ठीक है। ये वेनू, वेनू का एक पिक्चर जनरेट कर देता हूँ प्रेस करके, ये हो गया। वेनू ने अपने दौर की सारी लड़ाइयाँ जीती, उन ट्रेन की बदौलत अपने दौर की सारी लड़ाइयाँ जीती। तो ये अनवांटेड हिस्सा जो है मैं उसको फिर से यहाँ से डिलीट कर दूंगा, ठीक है। अब यहाँ से अपने दौर की सारी लड़ाई, ऐसा लड़ाइयों वाला कुछ यहाँ पर सीन होगा तो हम उसको यहाँ पर ला लेते। ये देखिए ये लग रहा है मुझको, ओके। तो यहाँ से एक कट लगा दूंगा स्प्लिट का, और ये, ये वाला। अब ये जो हिस्सा है इसको उठा के हमको उधर लेके जाना है जहाँ पर हमको चाहिए था सारी लड़ाइयाँ वाला। तो ये हमको यहाँ इसकी ज़रूरत है, ठीक है। अब देखते हैं कहाँ पर सेट हुआ है वो, अब देखते हैं प्ले करके।
लेकिन एक योग्य व्यक्ति उन रिंगों को धारण कर सकता था।
यहाँ पर मैं मूवमेंट देना भूल गया, तो ये याद रखें यहाँ पर जो पिक्चर जनरेट करते तो उसके अंदर आप मूवमेंट दे दे।
वेनवू
तो मैं अभी मूवमेंट नहीं दे रहा हूँ क्योंकि ऑलरेडी मैंने देखिए बताया कि कैसे देना है। तो देखिए फिर
ने उन टेन रिंग्स के बदौलत अपने दौर की सारी लड़ाई जीती।
पर बोला कि वेनू ने उन टेन रिंग्स की बदौलत अपने दौर की सारी लड़ाइयाँ जीती, जीती सॉरी जीती। तो ये थोड़ा सा हिस्सा और मुझको डिलीट कर देना है ऐसा, और इसको थोड़ा सा आपको स्पीड में इसके बदलाव कर देना है ये। अब देखिए प्ले करता हूँ मैं,
वेनवू ने उन टेन रिंग्स के बदौलत अपने दौर की सारी लड़ाई जीती।
देखिए लड़ाई, वो लड़ाई वाला सीन भी वहाँ पर मैच हो रहा है। अब ये यहाँ से एक और क्लिप ये जनरेट कर देना है।
वेनवू जहाँ
अब यहाँ पर इसको छोड़ देना है। अब बोला है यहाँ पर फिर से वेनू, तो उसके बाद बोला कि वेनू जहाँ भी लड़ने जाता, तो ये वेनू का क्लिप फिर से ले लेना है हमको, स्प्लिट करना है ऐसे सिंपल सा ये वाला हिस्सा वेनू वाला, और इसको उठा के यहाँ पर हमको सेट कर देना है।
की ताकत
ओके, अब देखिए मैं प्ले करता हूँ,
लड़ाई जीती। वेनवू जहाँ भी लड़ने जाता उसके दुश्मन को उसके सामने घुटने टेकने पड़ते थे।
ठीक है। अब यहाँ पर बोला कि वेनू जहाँ भी लड़ने जाता उसके दुश्मन को उसके सामने घुटने टेकने पड़ते थे। तो इनका दुश्मन जो है वो दुश्मन कहाँ दिखा रहा है हमको, ये देखिए दुश्मन दिखा रहा है। इसको दुश्मन को हमको ऐसा ला लेना है, ये, या इसको आप बेक कर दे, ऐसा अंडू कर सकते हैं ये वाले हिस्से से, जो देख सकते हैं इधर कॉर्नर में एक आपको अंडू का ऑप्शन दिख रहा है, तो इससे अंडू हो जाएगा, ठीक है। तो ये दुश्मन को दिखा देता हूँ मैं और इसका एक क्लिप है दुश्मन का स्प्लिट कर देता हूँ। ये स्प्लिट कर दिया है। अब ये जो दुश्मन वाला एक क्लिप है ये रेडी हो गया। सिंपल थोड़ी से प्रेस करके रखना है ऐसे, और हमको कहाँ पर चाहिए था ये क्लिप, यहाँ पर चाहिए था, तो ये यहाँ पर मैंने ला लिया है। मैं प्ले करता हूँ,
ने उन टेन रिंग्स की बदौलत अपने दौर की सारी लड़ाई जीती। वेनवू जहाँ भी लड़ने जाता उसके दुश्मन को उसके सामने घुटने
ये दुश्मन, ठीक है, दुश्मन वाला क्लिप थोड़ा सा खींच देंगे ऐसा, और यहाँ पर इसको थोड़ी सी स्पीड में इसके परिवर्तन आप कर दें ऐसा। अब देखिए क्या बोलता है,
वेनवू जहाँ भी लड़ने जाता उसके दुश्मन को उसके सामने घुटने टेकने पड़ते थे।
वेन वो जहाँ भी लड़ने जाता उसके सामने उसके दुश्मन को घुटने टेकने पड़ते थे, ऐसा बोला है।
वेनवू चाहता तो उन रिंग्स की ताकत का उपयोग वो सही कामों के लिए कर सकता था।
अब यहाँ पर बोला कि वेनु चाहता तो उन टेन रिंग्स की ताकत का बदौलत मतलब का यूज़ वो सही कामों के लिए कर सकता था, लेकिन ये ऐसे ऐसे बताऊंगा तो ये बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा। ऑलरेडी इतना लंबा वीडियो पहले से हो चुका है। तो देखिए जितना आपको चाहिए इस वीडियो में बताया। एक और बात, वाटर मार्क आपको लगाना हमेशा, वाटर मार्क के लिए क्या करना, टेक्स्ट के अंदर जाना है, या टेक्स्ट आपको ऐसे कर देना है जैसे टेक्स्ट मैंने लिख दिया है, या ApkaYar भी लिख सकता था मैं यहाँ पर, ApkaYar लिख देता हूँ, ये ApkaYar हो गया। Then यहाँ पर इसको आप थोड़े से अगर फॉन्ट वगैरह कलर वगैरह देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, अन्यथा कोई बात नहीं, वाइट कलर बेहतरीन रहता है। और यहाँ पर ब्लेंडिंग करना है, इसकी ब्लेंडिंग मतलब उसका जो इफेक्ट है उसके इफेक्ट में परिवर्तन कर देना है ऐसे। इधर आप कोने में इसको लगा सकते हैं, या अगर इफेक्ट में बदलाव नहीं करना है, ब्लेंडिंग नहीं करनी, तो ये भी अच्छा रहता है, कोई दिक्कत नहीं है इससे। आप ऐसे भी वाटर मार्क को छोटा करके लगा सकते हैं, ऐसा भी लगाएंगे चल जाता है, या ब्लेंडिंग भी कर सकते हैं, ब्लेंडिंग कर सकते हैं, या उसकी जो ओपेसिटी को भी कम कर सकते हैं, ठीक है। तो ये अच्छा रहता है आपके वीडियो के लिए। वाटर मार्क लगाना ना भूले, ये काफ़ी बड़ा वाटर मार्क हो गया। या ब्लेंडिंग कर सकते हैं, ब्लेंडिंग कैसे करनी है इसके पहले वाले वीडियो में ऑलरेडी बताया, जो Power director से मैंने एडिटिंग बताया था। ये कुछ इस टाइप से मैं प्ले करके दिखाता हूँ पहले कैसा बनाए।
तो मूवी की शुरुआत में हम देखते एक जाबाज योद्धा को जिसका नाम होता है वेनवू। वेनवू के पास होते हैं हजारों साल पुराने करामाती टेन रिंग्स। इन टेन रिंग्स की ये खासियत होती है कि जिस किसी के पास भी ये टेन रिंग्स होंगे वो बहुत ज़्यादा पावरफुल और अमर हो जाएगा, लेकिन एक योग्य व्यक्ति उन रिंगों को धारण कर सकता था।
देखिए और एक ऑप्शन आपको बताना मैं रह गया, ये जो क्लिप है सीधा सीधा लग रहा है और हमको चाहिए कि copyright वगैरह के चांसेस हो सकती है, तो इसमें एक फ्लिप वाला ऑप्शन आता है। बाकी ऐप के अंदर रोटेट वाला भी मिल सकता है, इसमें फ्लिप वाला आता है। तो ये देखिए ये करना है आपको, लेफ्ट का राइट, राइट का लेफ्ट, देखिए ये फ्लिप वाला, ऐसा करेंगे तो इससे भी चांसेस कम हो जाते हैं। देखिए अभी
पावरफुल और अमर हो जाएगा। लेकिन एक योग्य व्यक्ति उन रिंगों को धारण कर
ये ये इस टाइप से क्लिप वाला ऑप्शन रह गया था। और जो टेक्स्ट मैंने भी किया था ApkaYar पे, तो ये सिंपल सा उसको मैं थोड़ा खींच देता हूँ बड़ा, ये ऐसा जाना है इस, इसके अंदर, और थोड़ा सा इसको लंबा कर देना है आपके जो क्लिप तक, ठीक है, जहाँ तक आपका वॉइस हो रहा है। ये, ये अब आप देखेंगे कि ये पूरी जो है आपका क्लिप उतने तक आ जाएगा आपका वाटर मार्क भी।
तो मूवी की शुरुआत में हम देखते।
कुछ इस टाइप से आपको एडिट करना होता है InShot के अंदर। जो movie explanation है तो उसको एडिट करने के लिए इतने आपको फीचर्स चाहिए होते और इतने काफ़ी है मेरे ख्याल से। और समटाइम्स आपको पिक्चर चाहिए तो यहाँ से पी I P से ऐड कर सकते हैं अगर बीच में पिक्चर लगानी है आपको, ठीक है। सपोज मुझे कोई पिक्चर चाहिए ये दीपावली की, ओके, ये लगाना है तो ये पिक्चर इसको बड़ी छोटी कर सकते हैं ऐसी यहाँ पर। अगर बीच में ऐसा गैलरी सेट करना चाहते हो तो ऐसे भी कर सकते हैं, अन्यथा ये भी आवश्यक नहीं है इतनी, लेकिन समटाइम्स आपको चाहिए तो पी I P का यूज़ आप कर सकते हैं। तो चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। चाहते हैं किसी विषय के ऊपर वीडियो बनाऊं तो कमेंट निश्चित रूप से करें आप, मैं कोशिश करूंगा वीडियो बनाकर लाऊं। आप अभी तक अगर वीडियो देखा है तो थैंक यू फॉर वॉचिंग, बने रहे।